बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Estate Craft से Muhammad Amin आपके सामने हूँ। व्यूअर्स, शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का जो हमारी वीडियोस को पसंद करते हैं और हमें अपने फीडबैक से आगाह करते हैं। शुक्रिया उन तमाम दोस्तों का जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि फौरी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि बहुत सारी ऑफ़र्स जो अभी तक वो मिस कर चुके हुए हैं हमारी वीडियोस ना देखने की वजह से या देर से देखने की वजह से, वो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंचे ताकि वो टाइमली फ़ैसला करके अपना बेनिफिट ले सकें। जी, इस वक्त जो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी कि जैसा कि आपने थंबनेल पे पढ़ा कि खेल फ़ैसला कुन मरहले में दाखिल हो गया है, अभी या कभी नहीं, possessionable plot now और नेवर। तो जी बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसी ही बात है कि अगर आपको इस वक्त ए साउथ ब्लॉक में possessionable plot चाहिए और वो भी बग़ैर किसी फालतू अमाउंट जमा कराए, तो उसके लिए आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल सकती हैं, उसमें आपको बहुत सारे बेनिफिट्स भी मिल सकते हैं और फ्यूचर में आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो बड़ी ही तेज़ी से ग्रो भी करेगी। मैं इस वक्त ए साउथ ब्लॉक में मौजूद हूँ। मैप के ऊपर आपको लोकेशन भी नज़र आ रही होगी कि मैं इस वक्त किस स्ट्रीट में मौजूद हूँ। अब ज़रा इनको ये वाली साइड ज़रा विज़िट करवाइए कि ये एक दो तीन अगली गलियाँ भी बन चुकी हुई हैं और हाई टेंशन लाइन का वो जो पोल नज़र आ रहा है और उसके साथ कंटेनर पड़ा हुआ है, ये बेसिकली हंड्रेड फीट वाइड बुलेवर्ड वाला एरिया है जहाँ पे हंड्रेड फीट वाइड बुलेवर्ड बननी है और ये ए साउथ ब्लॉक और B Block को कनेक्ट करेगी। बहुत सारे दोस्तों ने कहा कि जी यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रही, तो हम उसका जवाब कोई नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि जब तक कोई बंदा साइट पे आके नहीं देखेगा उसको डेवलपमेंट नहीं नज़र आएगी। हमारी आंखों से आके देखेंगे तो आपको नज़र आएगी कि यहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है। क्यों नज़र आएगी? क्योंकि रावलपिंडी Islamabad में कोई हाउसिंग सोसाइटी ऐसी नहीं है, इवन पूरे पाकिस्तान में कोई हाउसिंग सोसाइटी ऐसी नहीं है जिसने इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट की हो। डेवलपमेंट के लिए चाहिए होता है पैसा, वो पैसा इन्होंने आपसे निकलवाया और निकलवा के डेवलपमेंट की, बट लैंड इनके पास मौजूद थी और अभी भी एडिशनली बहुत सारी लैंड मौजूद है जो कि फ्यूचर में डेवलप होनी है, जो कि रिजर्व्ड है मुख्तलिफ नए ब्लॉक्स के लिए। अब इनको ये वाला एरिया भी दिखा दें कि इस एरिया में भी सीवरेज और वाटर सप्लाई वगैरह की लाइंस वगैरह डल चुकी हुई हैं, स्ट्रीट लाइट्स नज़र आ चुकी लग चुकी हुई हैं यहाँ पे। और आपको सामने नज़र आ रहा होगा कि इस ये जो एक्सीवेटर काम कर रहा है इसकी बैक पे बिल्कुल आपको सामने देखेंगे तो आपको ब्रिज भी नज़र आ रहा होगा, रेलवे का अंडरपास। इस एरिया में ढाई मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं, इस एरिया में दस मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, एक कनाल के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं और उसके अलावा आठ मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं।
बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो चाहते हैं कि उनका ना हिंग लगे और ना फटकड़ी और रंग भी चोखा हो। तो उन दोस्तों के लिए सिर्फ़ और सिर्फ एक मशवरा कि आप बिल्कुल सुकून से बैठें, रिलैक्स बैठें। आपको साल बाद या दो साल बाद जहाँ पे जो लोकेशन मिल रही होगी वो इंशाल्लाह बहुत अच्छी होगी, बहुत प्रीमियम होगी। लेकिन वो तमाम दोस्त जिनको अपने लगे हुए सरमाए का, अपने लगे हुए जो पैसा है उसका एहसास है, उसकी फ़िक्र है, उनको एक ही मशवरा कि आप व्हाट्सएप पे मुझसे राब्ता करें, अपने प्लॉट नंबर के बारे में मुझे बताएं, अपनी स्टेटमेंट मेरे साथ शेयर करें और मुझसे एक अच्छी सी फिजिबिलिटी ले लें। उस फिजिबिलिटी में क्या होगा कि उस फिजिबिलिटी में आपको ए साउथ की इसी तरह की स्ट्रीट्स में ऑन ग्राउंड possessionable plot जो कि रेडी हो चुकी हुई हैं, वहाँ पे आपको कन्वर्जन भी मिल सकती है, वहाँ पे आपको कोई अच्छी ऑफ़र भी मिल सकती है। बट उसके लिए करना ये पड़ेगा आपको कि आप मेरे साथ राब्ता करें, स्टेटमेंट शेयर करें और उसके बाद फौरी तौर पे site visit करें और site visit करके ऑन the spot decision लें। एज़ पर कमिटमेंट हम आपको ऑन ग्राउंड पोजीशन वाला प्लॉट दिलवाएंगे ए साउथ ब्लॉक में, जिसके लिए कंडीशन शर्त कोई कुछ भी नहीं है। बग़ैर किसी कंडीशन के, बग़ैर किसी शर्त के, कोई कंस्ट्रक्शन की कंडीशन नहीं है, कोई ऐसी शर्त नहीं है, आपको ऑन ग्राउंड पोजीशन का प्लॉट मिल जाएगा जो आप साल, दो साल, तीन साल होल्ड करेंगे और फिर फ्यूचर में आप अच्छे रेट पे बेच के बेहतरीन प्रॉफिट अर्न कर लेंगे। या एटलीस्ट आपको ये पता होगा कि ये मेरी सेविंग्स हैं, ये मेरी इन्वेस्टमेंट है जो डे बाय डे मल्टीप्लाई हो रही है। चीज़ें तभी प्रॉफिट देती हैं जब वो ऑन ग्राउंड आ जाती हैं। व्यूअर्स, I hope कि वीडियो में आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और इसके अलावा आप अपनी क्यूरीज, आप अपनी जो कंसर्न्स हैं वो व्हाट्सएप पे स्क्रीन पे दिए गए नंबर के थ्रू मुझसे शेयर कर सकते हैं और site visit करके एक अच्छी सी ऑफ़र, एक अच्छी सी फिजिबिलिटी ले सकते हैं। इंशाल्लाह फिर दोबारा मुलाकात होती है एक अच्छी सी वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। फिर मुलाकात होती है, अल्लाह हाफिज़।